नमस्कार, TV20 NEWS में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। कोरोना के बढ़ते ग्राफ को देखते हुए आप अपना ख्याल रखें। अब रुख करते हैं खबरों की तरफ।
त्रिपुरा के वेस्ट अगरतला डीएम व कलेक्टर शैलेश कुमार यादव के एक मैरिज हॉल में कोरोना की पाबंदियों के बीच शादी रुकवाने के मामले में नया मोड़ आ गया है। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद हालांकि डीएम ने अपने दुर्व्यवहार के लिए माफी मांग ली है, लेकिन विवाद अब बढ़ता जा रहा है। अब इस मामले में दुल्हन के परिवार वालों ने एफआईआर दर्ज करा दी है। वहीं दूसरी ओर डीएम की ओर से भी दुल्हन पक्ष के खिलाफ एफआईआर की गई है। दुल्हन के भाई सुब्रजीत देव ने फेसबुक पोस्ट के जरिए घटना की विस्तार से जानकारी दी। सुब्रजीत ने लिखा कि 27 अप्रैल 2021 को बहुत मानसिक आघात, शारीरिक थकान और पारिवारिक चर्चाओं के बाद आखिरकार हमने पश्चिम अगरतला में रात करीब साढ़े नौ बजे एक प्राथमिकी दर्ज करने का फैसला किया। हमने एफआईआर दर्ज कराई। इसके बाद हमसे एक दिन बाद रसीद लेने का वादा किया गया। जैसे ही रात के 10 बजे कर्फ्यू का समय निकट आ रहा था, इसलिए हमने पुलिस स्टेशन से यह सोचकर छोड़ दिया कि दूसरे दिन एफआईआर की कॉपी ले लेंगे। 28 अप्रैल को मैं एफआईआर रसीद लेने के लिए पश्चिम पुलिस स्टेशन गया। मुझे पुलिस थाने में 3 से 4 घंटे बिठाया गया और रसीद नहीं दी गई। पूछने पर मुझे यह सुनिश्चित किया गया कि कुछ कानूनी प्रक्रियाओं के कारण इसमें देरी हो रही है और रसीद हमारे निवास पर भेजी जाएगी। हालांकि 29 अप्रैल रात करीब 9 बजे तक मेरी एफआईआर कॉपी नहीं मिली। 29 अप्रैल को सुबह 8 बजे मुझे स्थानीय समाचार पत्र से खबर मिली कि 28 अप्रैल को डीएम शैलेश यादव ने हमारे खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। अब मेरे सामने तस्वीर स्पष्ट हो गई। बस मेरी एफआईआर को तोड़ मरोड़ करने के लिए 27 अप्रैल को हमारे खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। सुब्रजीत ने कहा, हम एक ऐसे देश में रह रहे हैं जहां एक सामान्य आदमी न्याय मांगने के लिए एफआईआर नहीं कर सकता, जबकि एक जिला मजिस्ट्रेट आसानी से कर सकता है। अंत में हमने अपने राज्य के शीर्ष वकीलों में से एक से परामर्श किया है और सीआरपीसी की धारा एक सौ छप्पन तीन के तहत तीन के तहत हमारी प्राथमिकी स्वीकार करने के लिए पुलिस अधीक्षक अगरतला को एक प्रार्थना पत्र लिखा है। फिर से खारिज होने और परेशान होने की डर से, जैसा कि एफआईआर दर्ज करते समय हुआ, मैंने आज शाम को रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए प्रार्थना भेजी। दुल्हन के भाई ने कहा, आशा करें और प्रार्थना करें कि एक बार जब ये प्रार्थना अपनी कुर्सी तक पहुंच जाए तो कुछ कार्रवाई हो। कानूनी दस्तावेज में मैं इस समय साझा नहीं कर सकता। मेरे वकील से सलाह लेने के बाद बाकी कानूनी कार्रवाई को अपडेट किया जाएगा। सुब्रजीत ने अंत में कहा, मैं और मेरा पूरा परिवार कृतज्ञ है पूरे राज्य और जिस तरह से देश ने आगे आकर हमारा समर्थन किया। अगर आप महसूस करते हैं कि हम गलत नहीं थे तो मैं सभी से समर्थन करने की प्रार्थना करता हूं। इसके साथ ही सुब्रजीत ने अपील करते हुए कहा कि मेरे माता-पिता बुजुर्ग post angioplasty angioplasty hypertensive diabetic हैं और कई दवाओं पर हैं। मानसिक आघात के बाद उनके स्वास्थ्य में सुधार आ रहा है, इसलिए कोई भी मीडियाकर्मी या शुभचिंतक मुझसे या मेरे माता पिता से संपर्क करने की कोशिश न करें। उम्मीद है हमें न्याय मिलेगा। उल्लेखनीय है कि सिंगर सोनू निगम ने भी डीएम के व्यवहार की आलोचना की है। डीएम ने पश्चिम अगरतला के एक मैरिज होम में कोरोना कोरोना की पाबंदियों के बीच शादी रुकवाई थी। इस दौरान उन्होंने पंडित को थप्पड़ जड़ा और वर वधु पक्ष से दुर्व्यवहार किया। इसके बाद से ही उनके इस व्यवहार की कड़ी आलोचना हो रही है। राज्य के विधायकों ने भी डीएम के खिलाफ सीएम को पत्र लिखकर कार्रवाई की मांग की है।